दोस्तों, हो सकता है आज आपके जीवन में रुकावटें हैं, बाधाएँ हैं, जिन्हें देखकर आप चिंतित रहते हैं, परेशान रहते हैं।
मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, आज जितनी भी रुकावटें प्रभु इनके काम में आती है मेरे खुदा, उस कामों में आने वाली रुकावटों को दूर करते हैं।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer cente में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि आपके रास्ते की हर एक रुकावट दूर हो जाएगी। हो सकता है आपके जीवन में बहुत सारी रुकावटें हों, बाधाएँ हों और आप परेशान हों उन रुकावटों को देखकर। तो आज मैं आपसे कहूँगा कि प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन की हर एक रुकावट को दूर कर देंगे। हम लोग देखते हैं मरकुस रचित सुसमाचार उसके दो अध्याय में एक बार प्रभु यीशु मसीह किसी के घर में हैं और वहाँ पर प्रचार कर रहे हैं, वहाँ पर संगति चल रही है। इतने में कुछ लोग एक लकवे के रोगी को लेकर के आते हैं और जब वे दरवाजे के पास में होते हैं, वे लोग देखते हैं कि बहुत भीड़ है, अंदर जाना नामुमकिन है। इस लकवे के रोगी को प्रभु यीशु मसीह के पास ले जाना नामुमकिन है, असंभव है, क्योंकि बहुत बड़ी भीड़ है। यदि वो वेट भी करेंगे तो उनका नंबर आना मुश्किल है। तो उन्होंने क्या किया, वे वापस नहीं गए। दूसरे शब्दों में यदि कहा जाए तो उनके सामने रुकावटें हैं, बाधाएँ हैं। प्रभु यीशु मसीह तक पहुँचने के लिए रुकावटें हैं, बाधाएँ हैं, परंतु वे चारों निराश नहीं हुए। वो जो लकवे के, लकवे के रोगी के दोस्त थे, वे निराश नहीं हुए, वे वापस नहीं गए। उन्होंने क्या किया, वे लोग पीछे से छत पर चढ़ गए और छत पर चढ़े और उन्होंने छत को खोल दिया और रस्सी के सहारे अपने उस दोस्त को जो लकवे का मरीज था उसे छत से नीचे उतार दिया और प्रभु यीशु मसीह के सामने। जब प्रभु यीशु मसीह ने इस बात को देखा तब परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है, मरकुस दो अध्याय पांच पद, जहाँ पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
यीशु ने उनका विश्वास देखकर उस लकवे के रोगी से कहा, हे पुत्र, तेरे पाप क्षमा हुए। आमीन।
दोस्तों, यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है कि यीशु ने उनके विश्वास को देखकर, किनके, जो उस लकवे के रोगी को लेकर के आए थे, उनका विश्वास देखकर, उन दोस्तों का विश्वास देखकर उस लकवे के रोगी से कहा कि हे पुत्र, तेरे पाप क्षमा हुए। और वो उसी समय खड़ा हो गया, चंगा हो गया और फिर अपनी खाट उठाकर घर चला गया। लोगों ने इस अद्भुत आश्चर्य कर्म को देखकर परमेश्वर की बड़ाई करने लगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं यीशु मसीह ने उन लोगों के विश्वास को देखा।
क्या विश्वास था उनका कि वे वापस नहीं गए, वे निराश नहीं हुए। उन रुकावटों को देखकर, उन बाधाओं को देखकर वे वापस नहीं गए, वो मायूस नहीं हुए। उन्होंने मन में ठान लिया कि आज हम अपने दोस्त को चंगा करके लेके जाएँगे और चंगा करने वाला प्रभु यीशु मसीह अंदर है। और उन्होंने ये निर्णय किया कि हम कैसे भी करके आज इस व्यक्ति को, इस रोगी को प्रभु यीशु मसीह के पास लेकर के जाएँगे। और वे लेकर गए और उन्होंने अपने विश्वास का फल पा लिया। दोस्तों, हो सकता है आज आपके जीवन में रुकावटें हैं, बाधाएँ हैं, जिन्हें देखकर आप चिंतित रहते हैं, परेशान रहते हैं। तो आज परमेश्वर का वचन आपको उत्साहित करता है कि विश्वास में बने रहे, मायूस न हो, निराश न हो, पीछे न हो, विश्वास में बने रहे। यदि आप विश्वास में बने रहेंगे तो प्रभु आपके विश्वास के अनुसार आपके जीवन में कार्य करे। बाइबल कहती है जैसा तेरा विश्वास वैसे तेरे लिए होगा। यदि आप विश्वास में बने रहे तो यरीहो की दीवार भी गिर जाएगी। यदि आप विश्वास में बने रहे तो अद्भुत आश्चर्य कर्म आपके लिए होगा, लाल समुद्र भी आपके लिए दो भागों में बंट जाएगा। यदि आप विश्वास में बने रहे तो आप लकवे के रोग से भी छुटकारा पा लेंगे। यदि आप विश्वास में बने रहे तो मार्ग आपके लिए अपने आप बनते हुए चले जाएँगे। बस आपको क्या करना है, आपको विश्वास में बने रहना है, आपको विश्वास में बने रहना है। ये नहीं कि आप प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं और आपने रुकावटों को देखा, परिस्थितियों को देखा, बाधाओं को देखा और आपने कहा कोई प्रभु नहीं है, कोई प्रार्थना नहीं सुनने वाला, आप पीछे हो गए, आप मायूस हो गए, आप निराश हो गए। नहीं, ऐसा करके आपको फल नहीं मिलेगा। आपको विपरीत समय में परमेश्वर पे भरोसा रखना है, विपरीत समय में उससे प्रार्थना करते रहना है, विपरीत समय में आपको विश्वास में डटे रहना है, खड़ा रहना है, तब आप अपने जीवन में अद्भुत आश्चर्य कर्म को देखोगे, उसके अद्भुत उपायों को देखोगे। वो आपके लिए मार्ग बनाएगा, आपके लिए रास्तों को खोल देगा, बंद दरवाजों को खोल देगा, उन रुकावटों को, उन बाधाओं को आपके जीवन से दूर करेगा और आप अपने विश्वास का फल पाएँगे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। आमीन।
परमेश्वर के वचनों पर मनन करने से आप प्रभावशाली होंगे और आपके काम सफल होंगे। इसलिए इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें, तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
सभी को जय मसीह की। हम अरुणाचल प्रदेश में रहने वाला है। मेरा नाम गमन मुकर है। हम मिस्त्री हैं। हम घर बनाते समय ऊपर से गिर गया, कमर टेढ़ा हो गया। तब हम पी के ब्रदर और अनीता सिस्टर को prayer रिक्वेस्ट किया। अभी पूरी तरह ठीक हो गया।
पी के ब्रदर और अनीता सिस्टर को प्रभु यीशु हमेशा आशीष दे। आमीन।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का इस सुंदर सी सुबह में धन्यवाद करते हैं और मैं आशा करती हूँ कि आप सबने वचन को सुनकर आशीष पाई है और आप समझ गए हैं कि आपको क्या करना है। सो आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद करते हैं सामर्थी प्रेमी हमारे प्यारे पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं, आपकी महिमा प्रशंसा तारीफ करते प्रभु, जय जयकार करते प्रभु यीशु मसीह, तेरे नाम को सराहते हैं परमेश्वर। इस सुबह में प्रभु हम सब आनंदित हैं, हम सब खुश हैं प्रभु परमेश्वर, क्योंकि प्रभु तूने हम सबको रात भर में अच्छी नींद दिया, सुकून भरी नींद दिया प्रभु, संभाले रखा प्रभु जी। तकलीफ में तो रहे परंतु आज का दिन परमेश्वर तूने अपने लोगों को दिखाया परमेश्वर पिता। मैं तेरा धन्यवाद करती हूँ प्यारे प्रभु कि तू अपने लोगों को प्रभु अपने हाथों में सुरक्षित रखता है प्रभु, और आज हम सब जीवित हैं प्रभु और इस दिन को देख पाए प्रभु, इस दिन में प्रभु तेरी योजना के तहत प्रभु हम कार्य करने पाए प्रभु जी। विशेष रूप से प्रभु हम चाहते हैं प्रभु हमारी नहीं वरन प्रभु यीशु मसीह आपकी इच्छा हमारे जीवन में पूरी होने पाए प्यारे प्रभु। आज के दिन को हम आपके हाथों में समर्पित करते हैं और आज के दिन में होने वाले हर एक कामों को तेरे हाथों में देते हैं, क्योंकि प्रभु जिस काम में परमेश्वर तेरी प्रेजेंस, तेरी उपस्थिति हमारे साथ में होती है वो कार्य सफल होता है प्यारे परमेश्वर। आज प्रभु आपके लोगों के जीवन में सफलता, आशीष, अच्छा स्वास्थ्य प्रभु, शांति, आनंद परमेश्वर मैं मांगती हूँ इस सुबह में आपके लोगों के लिए खुदा। और हमारे साथ जितने भी भाई बहन इस प्रार्थना में शामिल है खुदा, यदि आज वो किसी भी समस्या में पाए जाते हैं, किसी भी रुकावट, परेशानी, बीमारियों से ग्रसित है, तो खुदावंद आज वो आपकी चंगाई, छुटकारे और आपके इंतजामों को अपने जीवन में इस सुबह में देखने पाए परमेश्वर पिता। आप इनके लिए स्वर्ग के झरोखे को खोल देना पिता। आज के दिन में प्रभु तू अपनी आशीषों को इन पर उंडेल देना मेरे प्रभु जी। और मैं प्रार्थना करती हूँ मेरे प्रभु, जो वचन आज की सुंदर सी सुबह में हमने सुना प्रभु, हमने देखा प्रभु उन चार व्यक्तियों को प्रभु जिनका मित्र प्रभु प्रभु लकवे का रोगी था और उन्होंने रुकावटों को देखकर वो पीछे अपने कदमों को नहीं लिया, वरन परमेश्वर प्रभु उन्होंने विश्वास में स्थिर रहकर उसे परमेश्वर के सम्मुख उपस्थित किया। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आज ऐसा विश्वास आपके भा-, आपके बेटे बेटियों के अंदर भी उत्पन्न होने पाए पिता प्रभु। हर विपरीत समय में प्रभु तेरे लोगों का विश्वास तुझ पर बना होने, होने वाला हो सके प्यारे खुदावंद। वो लड़खड़ाए नहीं, वो गिरे नहीं, वो पीछे ना हटे मेरे प्रभु, वरन प्रभु विश्वास में स्थिर रहकर खुदा रुकावटें और बाधाओं को देखकर प्रभु यीशु मसीह वो हारने ना पाए, वरन उन परिस्थितियों पर विजय पाने की कोशिश करने पाए प्यारे खुदावंद। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु आज जितनी भी रुकावटें प्रभु इनके काम में आती है मेरे खुदा, वो उस कामों में आने वाली रुकावटों को दूर करते हैं।
इनके प्रभु रिश्ता पक्का होने में प्रभु जो रुकावटें आती यीशु के नाम से आप इन्हें दूर करें परमेश्वर। इनके बिजनेस में प्रभु जो रुकावटें आती है उन्हें आप दूर करें। इनके जॉब के क्षेत्र में जो रुकावटें आ रही है आप उन्हें दूर करें। इनके पर्सनल लाइफ में जो रुकावटें हैं आप उन्हें दूर करें। इनके बच्चों के एजुकेशन में जो रुकावटें आ रही है उन्हें आप दूर करें। एक अच्छा कॉलेज मिलने में जो रुकावटें आ रही हैं, वीजा मिलने में रुकावटें आ रही हैं, एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलने में प्रभु रुकावटें आ रही हैं, प्रभु जो भी रुकावटें आज इनके जीवनों में है खुदा यीशु मसीह प्रभु उस रुकावट को देखकर ही अपने कदमों को पीछे ना ले, वरन विश्वास में स्थिर रहकर प्रभु तुझ पर भरोसा करते हुए प्रभु वो आगे बढ़ सके, क्योंकि प्रभु उपाय, इंतजाम, छुटकारा, चंगाई सब कुछ प्रभु तेरे पास है और प्रभु ये विश्वास के कदमों में आगे बढ़ सके मेरे खुदावंद। आज जितने लोग बीमार हैं खुदावंद, जिस प्रकार प्रभु उस लकवे के रोगी से तूने कहा हे पुत्र तेरे पाप क्षमा हुए, उसी प्रकार यीशु मसीह आज आपने अपने बेटे बेटियों से भी कहा है कि तुम्हारे पाप क्षमा हुए हैं। जिस प्रकार तेरा वचन भी इस बात को कहता है परमेश्वर कि विश्वास की प्रार्थना के द्वारा रोगी बच जाएगा और प्रभु यीशु मसीह उसे उठाकर खड़ा करेगा, यदि उसने गुनाह भी किए हों तो उनकी भी क्षमा हो जाएगी। यीशु मसीह आज इनके रोग, इनकी दुर्बलता, इनकी कमजोरी, इनकी चोट, इनके घाव, इनकी हड्डियां, इनकी मांसपेशियां खुदावंद यीशु मसीह के नाम से चंगी हो जाए। ये उठ खड़े हों, ये तेरी महिमा करें, तेरी महिमा को करने पाए पिता। धन्यवाद देते हैं पिता, इस सुबह में तूने हम सबको पिता इस संगति का सहभागी बनाया, अपने आनंद का सहभागी बनाया, अपनी सामर्थ्य का सहभागी बनाया, अपनी बुद्धि समझ ज्ञान को आज के दिन में दिया है। उपाय इंतजाम तेरी ओर से आज हमारे लिए होने जा रहे हैं खुदा। मैं धन्यवाद करती हूँ कि अच्छा स्वास्थ्य तूने आज के दिन के लिए अपने लोगों को दिया है प्रभु। हर एक रुकावटें, एक्सीडेंट, खतरे, मुसीबत, रुकावटें, बाधाओं को तूने दूर किया है पिता। हम ये विश्वास करते हैं और प्रभु आज के दिन में बहुत बेहतर, उत्तम और अच्छी अपॉर्चुनिटी, एक अच्छा रास्ता, एक अच्छा इंतजाम प्रभु आपके लोग अपने जीवनों में आज के दिन में देखने पाएंगे। प्रभु आज ये देखने पाएंगे जो उनके जीवन में कभी नहीं हुआ पिता। ऐसी आशीषों को अपने जीवन में आज के दिन में ये देखने पाएंगे। धन्यवाद पिता, जितनी प्रार्थना विनतियां आई हैं उनके लिए मैं धन्यवाद करती हूँ कि प्रभु तूने उनका उत्तर हाँ आमीन में दिया है। जिन्होंने बोया है उन्हें फलवंत करे, आशीष दें पिता, यूं ही वो बढ़ते चले जाएं। धन्यवाद करते हैं, सब कुछ आपके हाथों में सौंपते हैं, प्रार्थना यीशु के नाम से मांग लेते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।